यहां कहा गया कि हमारी ऊंचाई को कोई कम नहीं कर सकता है। ऐसी गलती हम नहीं कर सकते। हम किसी की लकीर छोटी करने में अपना समय बर्बाद नहीं करते हैं, हम हमारी लकीर लंबी करने के लिए जिंदगी खपा देते हैं।
25 जून 2019 को संसद में PM Modi के द्वारा दिया गया यह भाषण काफी पॉपुलर हुआ। अक्सर PM Modi के भाषण काफी पॉपुलर हो जाते हैं, उन पर चर्चाएं तेज हो जाती हैं, क्योंकि पीएम के भाषण की जो भाषा शैली है वो काफी डिफरेंट है। उसमें नए टर्म को कैश कराने की बात होती है, अलग तरह के वाक्य विन्यासों का इस्तेमाल होता है और वॉइस मॉड्यूलेशन एकदम डिफरेंट होता है। लेकिन PM Modi के भाषण आखिर लिखता कौन है, इस बात का खुलासा हो गया है। इंडिया टुडे के द्वारा PMO में दाखिल की गई एक RTI के द्वारा पता चला है कि PM Modi के भाषण को अंतिम रूप PM Modi ही देते हैं। दरअसल PMO ने बताया है कि पीएम को भाषण के लिए अलग-अलग कार्यक्रमों के हिसाब से अलग-अलग सोर्सेज के द्वारा इनपुट्स उपलब्ध करा दिए जाते हैं और उसके बाद PM Modi अपने भाषण को खुद ही अंतिम रूप देते हैं, उसकी रूपरेखा तैयार करते हैं। RTI में जब PMO से पूछा गया कि ये इनपुट्स उपलब्ध कराने वाली टीम कितनी बड़ी है, इसमें कितने मेंबर हैं, उन पर कितना खर्चा आता है, तो इसकी किसी भी तरह की कोई भी जानकारी PMO ने उपलब्ध नहीं कराई है। अब आपको यहां पर एक इंटरेस्टिंग बात बताता हूं। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति जॉन एफ केनेडी को अपने भाषणों के लिए बहुत पसंद किया जाता है। लोग कहते हैं कि अमेरिकियों के दिल में बसने का एक बड़ा कारण यह है कि जॉन एफ केनेडी जिस तरह का भाषण दिया करते थे उससे लोग कनेक्ट करते थे। उनके भाषण में शब्दों का जबरदस्त इस्तेमाल होता था और गजब की भाषा का उपयोग होता था। लेकिन क्या आपको पता है कि जॉन एफ केनेडी अपना भाषण खुद नहीं लिखा करते थे? उनका भाषण उनके सलाहकार टेड सोरेनसन लिखते थे। जानकार अक्सर इस बात को कहते हैं कि टेड सोरेनसन को जॉन एफ केनेडी की सफलता में एक बड़ा क्रेडिट दिया जाना चाहिए। साल उन्नीस सौ बासठ में अमेरिका के चंद्रमा पर कदम रखने की जरूरत पर केनेडी की स्पीच में वो famous line we choose to go to the moon, ये भी टेड सोरेनसन ने ही लिखी थी। PM Modi के पास टेड सोरेनसन जैसा कालजयी भाषण लिखने वाला कोई स्पीच राइटर तो नहीं है, लेकिन उनके पास एक बड़ी टीम है जिसके द्वारा उनको इनपुट्स दिए जाते हैं और उसके बाद वो अपने भाषण को अंतिम रूप देकर लोगों के सामने रखते हैं। PM Modi के भाषण को आप मोटे तौर पर चार हिस्सों में बांट सकते हैं। पहला है चुनावी रैलियों का भाषण। ये सर्वाधिक आक्रामक भाषण होते हैं। अगर आप इसमें देखेंगे तो पीएम की जो बॉडी लैंग्वेज होती है वो बिल्कुल डिफरेंट होती है। इसके अलावा है सरकारी भाषण। ये पीएम किसी इनॉग्रेशन में या किसी सरकारी कार्यक्रम में लोगों तक अपनी बात को रखते हैं।
विदेश में दिए गए भाषण भी काफी पॉपुलर होते हैं। आपको हाउडी मोदी तो ध्यान ही होगा, ये भी उन्हीं कार्यक्रमों में शामिल है जब पीएम विदेश में जाकर अपनी बात को रखते हैं। इसके अलावा पीएम खास मौकों पर जो भाषण देते हैं उसकी तैयारी बहुत लंबी होती है। जैसे 15 अगस्त को दिया गया भाषण, 15 अगस्त के भाषण के लिए काफी लंबे समय तक इनपुट्स रखे जाते हैं। इसके अलावा लोगों से राय मशवरा किया जाता है। इसके अलावा पीएम डिजिटल प्लेटफॉर्म्स का उपयोग भी करते हैं और वहां से जो इनपुट्स आते हैं उनको अपने भाषण में इंक्लूड करते हैं। कई बार आपने इनको मन की बात में जिक्र करते हुए देखा होगा। 15 अगस्त जैसे जब हम खास मौकों की चर्चा कर रहे हैं तो अभी कोरोना काल में भी जो पीएम ने भाषण दिए उसमें भी कई अलग-अलग टर्म थे, अलग-अलग शब्दों का चुनाव था और जिस तरह से अपनी बात रखी उसमें लोगों से कनेक्ट किया। जैसे कि आपको ध्यान होगा कि आत्मनिर्भर भारत, आपदा में अवसर, दो गज दूरी, मास्क है जरूरी, वोकल से लोकल, ये ऐसे टर्म थे, ऐसी लाइन थी जो अभियान बन गए।
शास्त्रों में कहा गया है, एषः पंथा, यानी यही रास्ता है आत्मनिर्भर भारत। भारत ने आपदा को अवसर में बदल दिया। आपदा को अवसर में बदलने की भारत की ये दृष्टि आत्मनिर्भर भारत के हमारे संकल्प के लिए उतनी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है। फैसला सेना ने लिया, आत्मनिर्भर भारत का एक बहुत बड़ा हौसला बढ़ाने वाला निर्णय लिया, लेकिन सेना के इस फैसले से देशवासियों में भी, 130 करोड़ देशवासियों में ऐसा मैसेज चला गया, सब दूर चला गया। और वो मैसेज क्या गया? लोकल के लिए वोकल होने का।
दरअसल भारतीय राजनीति में एक बड़े नेता का एक अच्छा वक्ता होना जरूरी है। पंडित Nehru, Indira Gandhi और Atal Bihari Vajpayee, ये तीन वो बड़े एग्जाम्पल हैं जो प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए बेहतरीन भाषण दिया करते थे। 31 मई 1996 में संसद में विश्वास मत पर दिए गए Atal Bihari Vajpayee का वो ऐतिहासिक भाषण जिसमें उन्होंने कहा कि सत्ता का खेल तो चलेगा, सरकारें आएंगी जाएंगी, पार्टियां बनेंगी बिगड़ेंगी, ये देश रहना चाहिए, इस देश का लोकतंत्र रहना चाहिए। ये भाषण Atal Bihari Vajpayee की पहचान बन गया और उनका जब भी जिक्र होता है तो इस भाषण का जिक्र जरूर आता है। इसके अलावा प्रधानमंत्री Indira Gandhi का अपनी मौत से केवल एक दिन पहले दिया गया भाषण जिसमें उन्होंने कहा था कि मेरे खून का एक-एक कतरा भारत को मजबूत करने में लगेगा। बताया जाता है कि पंडित Nehru अपने भाषण को लिखने में काफी मेहनत करते थे। वो एक लंबा वक्त अपने भाषण को लिखने में लगाते थे और इसी तरह से उनका एक भाषण जो सर्वाधिक लोकप्रिय और सर्वाधिक जरूरी भी है, पंडित Nehru ने आजादी मिलने के दौरान कहा था, at the stroke of the midnight hour When the world sleep India will awake to life for freedom. Pandit Nehru की ये बात भारत की आज़ादी का सबसे फेमस कोट बन गई। दरअसल भारतीय राजनीति में लच्छेदार भाषण की जो कला है वो एक महत्वपूर्ण स्थान रखती है और PM Modi भी उसका एक बड़ा एग्जाम्पल है।